सूबे में यूपी सरकार के उपमुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्या ने एक धार्मिक ट्वीट कर सियासी गलियारे में हलचल मचा दी जिसके बाद राजनीती तेज हो गई विपक्षी पार्टियां विधानसभा चुनाव 2022 को लेकर दूसरे समुदाय को भरकाने में प्रोद करते हैं बाद में वहां जाकर नत्मस तक होते हैं विपक्षी पार्टियां राम मंदिर को लेकर राजनीती कर रही थी लेकिन वही लोगा जयोध्या जाकर माथा टेक रहे हैं राम लला की जन्मभूमी पर भव्य मंदिर का निर्मान हो रहा है इसके साथ ही काशी म बाबा विश्वनात का भव्य कारीडो बन रहा है किसके साथ ही मतुरा में श्री कृष्ण की जन्मभूमी पर भव्य मंदिर बने हैं हर कृष्ण भक्त की इच्छा है हमने ट्वीट के माध्यम से भाव को प्रकट किया है इसमें कोई राजनीती नहीं है विपक्षी पूछना चाहता हूं खासकर अखिलेश यादव से पूछना चाहता हूं कि मतुरा में श्री कृष्ण के भव्य मंदिर बनने का विरोध करते हैं या समर्थन करते हैं यह पूछे जाने पर कि क्या कृष्ण जन्मभूमी मंदिर चुनावी मुद्दा रहेगा के सवाल पर पूछे मंत्री ने कहा कि चुनाव का मुद्दा ना भगवान श्री राम का मंदिर था ना ही श्री कृष्ण जी का मंदिर है अखिलेश यादव से पहला सवाल है अखिलेश कहते हैं कि मैं कृष्ण भक्त हूं राम भक्त हूं तो बताएं कृष्ण जन्मभूमी पर मंदिर निर्मान चाहते हैं या नहीं चाहते। इच्छा है आकांच्छा है मैं भी उस भाव को ही प्रकट किया हूं लेकिन मैं स्रीकेश का भव्य मंदिर बनने का विरोध करते हैं कि समर्थन करते हैं 22 को लेकते हुग ये चुनाओ का मुद्द्ध ना स्राम जन भूमी का मंदिर ना बाबा विश्चना जी मंदिर का विश्य है ना स्रिक्ष्ष जनभूमी मंदिर का विश्य है लेकिन जो भिषए है वो एक ही सवाल है, वह बताएं मैं जो विरोध कर रहे हैं, वह जवाब दें स्री अखले श्यादुजी से पहला मेरा सवाल है, उह बताएं, कि कहते हैं कि मैं क Aegis Rolandattack, मैं Ridrouseye, भक्त हूं मैं शिव भक्त हूं मैं गंगा भक्त हूं तो बताने सिर्केश जन भूमी पर भब मंदिर निर्मार्ट चाहते हैं कि नहीं चाहते हैं इसका जवाब देना पड़ेगा